शमीता शेटी जिस समय घर के अंदर गई उस समय उनकी बेहन शिल्पा काफी परेशान चल रही थी एक बुरा दोर अगर मैं कहूं तो उनकी जिन्दिगी में चल रहा था राजकुंद्रा को अरेश किया जा चुका था ऐसे मैं जब शमीता बिग बॉस के घर के अंदर गई तो बहुत सारे सवाल उठे कि क्या शमीता को जाना चाहिए था क्या इस समय जब परिवार को उनकी सबसे ज़ादा ज़रूरत थी तब उनका बिग बॉस OTT में जाना सही था अब इन सारी चीजों पर पहली बार शमीता ने चुपवी तोड़ी है शमीता ने अपने इंट्रिवियू में कहा कि कटिन समय के दौरान मैं अपनी बेहन शिल्पा को अकेला छोड़ा मैंने इस बात का मुझे बहुत बुरा लगा था मैं नहीं ऐसा चाहती थी मुझे बहुत दुख होता है कि मैं शिल्पा के साथ उस मुश्किल वक्त में नहीं थी उसके साथ खड़ी नहीं थी मुझे उसके साथ रहना चाहिए था क्योंकि मुझे याद है कि जब मैं OTT में थी तो मैं शिल्पा को लेकर काफी परिशान रहा करती थी इतना ही नहीं वो आगे कहती है कि मैं नहीं जानती थी कि बाहर क्या हो रहा है हम दोनों बहुत क्लोज हैं और शिल्पा ने जिस तरीके से इस पूरे घटना करम को संभाला है मुझे गर्व है उस पर इंटर्विव में वो आगे कहती है कि इस घटना से मेरा कोई लेना देना नहीं था फिर भी मुझे ट्रोल किया गया इसलिए मैंने सोचा कि मैं अंदर जा सकती हूँ साथ में उस समय क्या चल रहा था आप सब भी जानते हैं कोविट के कारण लोगों को काम नहीं मिल रहा था और मेरे पास काम सामने से चल कर आया था तो मैं काम का अनादर नहीं करना चाहती थी मुझे पैसे भी कमाने थे और इसलिए मैं घर के अंदर जाने का मैंने फैसला लिया तो ये शमीता ने पहली बार बोला उन्होंने ये माना कि हाँ मुझे इस बात का बहुत दुख था कि मैं अपनी बेहन के साथ उस समय खड़ी नहीं रही लेकिन मुझे इस बात पर गर्व है कि मैंने काम का अनादर नहीं किया और मैं जो है गई और उस समय जब काम ही नहीं मिल रहा था मुझे पैसे भी कमाने थे और मैं सामने से आयोवा काम जो है वो छोड़ना नहीं चाहती थी